अब लहराओ भगवा और कर दो ऐलान, पहले शादी कोंडाना की, फिर मेरे रायबा की।
कैसे लगे सर?
अरे फाड़ दी फाड़ दी फाड़ दी।
क्या
अरे क्या पिक्चर बनाई है यार, मतलब रोंगटे खड़े कर दिए। अजय बाबा, सैफू बाबा, Kajol मैम, दादा अभी तक सुना था जय शिवाजी जय मराठी में बोलता हूँ जय तानाजी। क्या पिक्चर बनाई है यार, क्या पिक्चर। बाहुबली ये रही, बाहुबली टू ये रही, तानाजी ये रही, क्या पिक्चर है, फाड़ू फाड़ू फाड़ू।
मतलब तानाजी आपको बाहुबली वन और बाहुबली टू से भी बेटर लगे?
अरे वो तो फेक स्टोरी थी ना, ये तो रियल स्टोरी है, हमारे योद्धाओं की कहानी है ये। क्या पिक्चर बनाई है।
क्या खास लगा आपको फिल्म में?
पिक्चर में क्या खास नहीं है, फिल्म शुरू से लेकर आखिरी तक बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, मतलब
अच्छा, एक्शन सीन वगैरह, डायरेक्शन क्या क्या का अच्छा क्या लगा?
सब कुछ परफेक्ट। मतलब मैंने लास्ट वॉरियर मूवी देखी थी लड़ाई की, आ, पानीपत देखी थी मैं।
पानीपत।
पानीपत मूवी में अर्जुन कपूर को, संजय दत्त, इन सबको यही कहूँगा कि भैया होमवर्क थोड़ा सा घर से करके लाते तो कुछ ढंग का हो जाता। क्या पिक्चर बनाई है तानाजी यार, क्या पिक्चर बनाई है।
Ajay Devgan के बारे में बताइए कैसा क्या आपका लगा?
Ajay Devgan का रोल बहुत बढ़िया है और Ajay Devgan का जो एक्शन है, उसके अलावा Ajay Devgan के बारे में एक बात कही जाती है कि वो एक्टिंग बोल के कम दिखा के ज़्यादा करते हैं, आंखों से ज़्यादा करते हैं, दिखा के ज़्यादा करते हैं।
आंखों से ज़्यादा कर देते हैं। अच्छा, तो इस फिल्म में
इस फिल्म में भी ये चीज़ दिखाई गई है। इस फिल्म में उनका एक्शन हो, इसके अलावा वी एफ एक्स हो, फिल्म थ्री डी को डिज़र्व करती थी। हाँ, और इसके अलावा फिल्म का जो बजट है, फिल्म का बजट आपको फिल्म देख के लगेगा कि जो बजट है वो एक्चुअल में कम दिखाया जा रहा है, लेकिन फिल्म आपको महंगी ही लगेगी।
अच्छा, आप बाहुबली से कंपेयर कर रहे हो तो किस चीज़ में बाहुबली से बेटर लगी आपको?
देखिए बाहुबली फिल्म जो थी ना वो ठीक है भाई, उसने शुरुआत करी थी इस तरह की फिल्मों की, लेकिन बाहुबली जो थी एक काल्पनिक कहानी थी, एक it's a fake story. लेकिन जो तानाजी फिल्म है वो हम पढ़ भी चुके हैं, इसके अलावा हम उसको फिर फिल्म में देखते हैं। इसमें शिवाजी की जो एक्टिंग, जिसका कैरेक्टर शरद केलकर ने निभाया है, मतलब शिवाजी का रोल भी बहुत बढ़िया है इस फिल्म में।
शरद केलकर। अच्छा, फिल्म के वी एफ एक्स वगैरह कैसे लगे आपको?
ऑसम, एकदम ऑसम। मतलब कहीं भी ऐसा नहीं लगा कि भाई कहीं कुछ छूट रहा है या कुछ फेक लग रहा है, कुछ नकली लग रहा है, सब कुछ रियल लगा, ऑलमोस्ट सब रियल।
फिल्म का डायलॉग वगैरह कैसे थे?
डायलॉग तो ज़ोरदार। मतलब मैं Saif Ali Khan को ये कहूँगा कि भैया कहाँ थे इतने सालों से, कहाँ उल्टी सीधी फिल्में कर रहे थे, मतलब तुमने तानाजी क्यों नहीं करी इससे पहले।
अच्छा, डायलॉग ऐसे हैं जिन पे सीटियाँ और तालियां बजे,
अरे बिल्कुल, मतलब लास्ट का जो फाइट सीन है ना, वो आप देखोगे ना आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मतलब अभी भी ऐसा लग रहा है कि वो मतलब वो सीन ही नहीं निकल रहा दिमाग में से।
मतलब फुल पैसा वसूल लगे।
फुल पैसा वसूल, मतलब सौ में से सौ रख लो आप क्या।
फिल्म के जो वी एफ एक्स के सीन है जहाँ पे पहाड़ियों पे से Ajay Devgan को रस्सी से कूदते दिखाते हैं, वहाँ के सीन कैसे लगे?
अरे मतलब सिर्फ Ajay Devgan नहीं, इसके अलावा जो साइड कैरेक्टर्स भी थे ना उनका भी रोल बहुत अच्छा। मतलब लड़ाई हो, युद्ध हो, इसके अलावा इस फिल्म में इंटरेस्टिंग चीज़ ये है, Saif Ali Khan को उल्टी तलवार से लड़ते हुए दिखाया है।
उल्टे तलवार से।
हाँ, तलवार का सिरा तो ठीक है, सिरा अपनी तरफ रख के उल्टी तलवार से लड़ते हुए दिखाया है और काफ़ी ज़ोरदार सीन। मतलब फिल्म में एक सीन था हाथ काटने वाला, उस सीन में मतलब आपके रोंगटे, मतलब आप सहम जाओगे कि क्या सीन था ये, इतना अच्छा डायरेक्शन है।
इतना अच्छा डायरेक्शन हुआ है।
मतलब
अच्छा, फिल्म में Kajol मैम का काम कैसा था?
Kajol मैम का काम अच्छा है, she is a typical house wife, मतलब वो उन्होंने वही कैरेक्टर निभाया, उन्होंने अपने हस्बैंड को मोटिवेट करते हुए दिखाया कि भैया हम हैं पीछे से।
अच्छा, Kajol मैम और Ajay Devgan की केमिस्ट्री बड़े टाइम बाद देखने,
बहुत बड़े, मतलब यार वो तो हैं ही पति पत्नी, तो उनको तो ऐसा ही लग रहा होगा कि घर में पिक्चर बन रही है।
अच्छा इतने टाइम बाद दोनों को साथ देखकर कैसा लगा?
बहुत बहुत अच्छा लगा, मतलब मैं फ़ैन रहा हूँ अजय सर का मैं और सैफ अली सर का, और इसके अलावा Kajol मैम भी थे, तो Kajol मैम की एक्टिंग शुरू से अच्छी रही है, फिल्म में भी उनका अच्छा काम था।
अच्छा, फिल्म इंटरवल के पहले ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इंटरवल के बाद
दोनों दोनों एक्चुअली इंटरवल के पहले फिल्म हमें समझाती है कि आगे क्या होगा, फिल्म का प्लॉट बनता है इंटरवल के पहले, बिल्डअप होती है।
बिल्डअप होती है फिल्म की।
इंटरवल के बाद एक्शन सीन दिखाए हैं, मतलब दोनों हीरो और विलन का आमना सामना होते हुए दिखाया, मतलब इंटरवल के बाद फिल्म जोर पकड़ती है।
स्क्रीन प्ले कैसा है, मतलब फिल्म बांध के रखती है या फिर बीच में कहीं छोड़ भी देती है, बोर करती
मतलब अगर आपको ये फिल्म बोर लगे ना तो ये नीचे कमेंट बॉक्स में आप मेरा पर्सनली है ना वीडियो पे क्लिक करके आप मेरे को गाली देना, मेरे को दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं अगर आपको फिल्म बोर लगे तो।
है? आपको कैसे लगे? आपको लगे?
अरे मतलब मैं बोल रहा हूँ ना, मेरे को अभी भी ऐसा लग रहा है कि मतलब है ना कोई मैं सचमुच कोई लड़ाई देख के आया हूँ।
अच्छा, फिल्म की रिपीट वैल्यू है, मतलब कि फिल्म इंसान दो तीन बार देख सकता है,
बिल्कुल बिल्कुल, आप फैमिली के साथ भी देख सकते हो। फिल्म में कोई ऐसा भद्दा डायलॉग या कोई ऐसा भद्दा शब्द नहीं था, या फिर कोई ऐसा नहीं कि Saif Ali Khan का कोई इंटीमेट सीन हो, नहीं, आप फिल्म पूरी फैमिली के साथ देख सकते हो।
फैमिली ऑडियंस को समझ में आए।
मतलब मैं ये कहूँगा कि यार इस हफ्ते मैंने रजनी सर की भी फिल्म देखी एक नंबर, मैंने अजय सर की भी फिल्म देखी एक नंबर, दीपिका की मैं नहीं देखना चाहूँगा।
क्या बोल क्या बोलते हो, छपाक को धपाक करके फेंक देगी,
ए छपा के रखो तुम कलेक्टर ऑफिस, इसको पहुँचाओ तुम दिल्ली। <laughs> छपाक को तो धो ही दे धो ही दिया, वॉशिंग मशीन में डाल ही दिया उसने ऑलमोस्ट, छपाक को बस बटन घुमाना बाकी है।
मतलब छपाक को धो देगी। अच्छा, डायरेक्शन वाइज बताइए, ओम राउत का डायरेक्शन कैसा लगा?
डायरेक्शन बहुत बढ़िया, मेरे को डायरेक्टर का नाम भी नहीं पता है लेकिन अच्छा, लेकिन डायरेक्शन बहुत बढ़िया है, मतलब लगा कि हाँ कुछ बढ़िया और कुछ ज़ोरदार फिल्म बने।
ओम राउत
मतलब मैं कहूँगा कि बॉलीवुड को हेड्स ऑफ है यार कि अब हम हॉलीवुड के लेवल की फिल्में करने लगे हैं, वरना पहले ऐसी फिल्में हम लोग थ्री हंड्रेड सोचते थे, इसके अलावा वैन हेल्सिंग जैसी मूवी सोचते थे, लेकिन मतलब बॉलीवुड को हेड्स ऑफ है कि दादा अब आप ऐसी फिल्में बनाने लगे।
मतलब साउथ से। और क्या खास लगा आपको फिल्म में? सॉन्ग वगैरह कैसा था, म्यूजिक वगैरह?
सॉन्ग मतलब शंकर आए गाना बहुत बढ़िया था। इसके अलावा वीर हे चला, हाँ रा रा, मतलब ये जो बैकग्राउंड म्यूजिक था ना फिल्म का, मतलब हिला दे आपको, रोंगटे खड़े करने वाला बैकग्राउंड म्यूजिक.
रा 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 रोंगटे खड़े करने वाला था। ओवरऑल फिल्म को आउट ऑफ फाइव कितने स्टार देंगे आप?
आउट ऑफ फाइव बिल्कुल फाइव, मतलब फाइव इसलिए दूंगा मैं, दो अजय सर की एक्टिंग के लिए, दो सैफ अली सर की एक्टिंग के लिए, और एक दूंगा मैं डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले और स्क्रिप्ट के लिए।
मतलब ओवरऑल फिल्म आपको पूरे तरह मजे ला दी।
पूरी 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 मतलब बहुत ज़ोरदार फिल्म, मतलब बहुत हार्ड फिल्म थी।
Thank you. कैसे लगी सर मूवी?
बहुत हार्ड, बहुत हार्ड, बहुत हार्ड।
क्या हार्ड था फिल्म में?
Ajay Devgan की एक्टिंग Ajay Devgan की एक्टिंग बुखार एकदम।
करा, मतलब भगवा
डायरेक्शन वाइज कैसी थी?
डायरेक्शन वाइज सब बढ़िया,
बहुत बढ़िया था।
मतलब हिस्ट्रिकल फिल्म है तो जो रिसर्च था इस पर परफेक्ट बताया, फिर ड्रामेटिक बना दिया?
परफेक्ट बताया,
थोड़ा बहुत रखा था बस, बाकी तो परफेक्ट
थोड़ी बहुत तो करना पड़ती है इनको।
अच्छा, फिल्म में जो Saif Ali Khan का काम वो कैसा लगा?
वो भी अच्छा,
वो भी अच्छा, अच्छा विलन, अच्छा कैरेक्टर।
विलन के कैरेक्टर में वो Kajol मैम का काम था थोड़ा बहुत कि
थोड़ा बहुत ठीक ठाक था, इतना अच्छा नहीं
अजय Ajay Devgan का बहुत तगड़ा।
अच्छा, जो पहाड़ियों के सीन थे जहाँ से Ajay Devgan रस्सियों पे कूदते हैं, वहाँ का वी एफ एक्स कैसा था? रियलिस्टिक था या
वो तो रियलिस्टिक
लग रहा था, पर वो पूरा समझ आ रहा था कि वो फोर डी में करा है, पर वो रियलिस्टिक लग रहा था वो।
मतलब फिल्म के एक्शन सीन वगैरह
बहुत तगड़ा,
बहुत उसके जैसा एक्शन सीन
भगवा के लिए बहुत करा उनने।
जय भवानी जय
जय भवानी जय शिवाजी।
अच्छा, फिल्म का ये बताओ डायलॉग वगैरह है दमदार?
डायलॉग में
अरे सब सही था, डायलॉग बहुत जोर मसाला फिल्म है समझ लो।
डायलॉग
मतलब डायलॉग भी है, एक्शन भी है, स्टोरी भी बढ़िया है। अच्छा, फिल्म इंटरवल के पहले ज़्यादा बढ़िया लगती है इंटरवल के
इंटरवल के बाद?
इंटरवल के बाद
के बाद
इंटरवल के पहले क्या खास है फिल्म में?
इंटरवल के पहले भी खास चीज़ें हैं,
हिस्ट्री ज़्यादा बताई, उसके बाद फिर बताया कि कैसे जीता करा।
अच्छा, वार सीन वगैरह, मतलब जो एक्शन सीन है वो इंटरवल के बाद ज़्यादा है?
शुरू से ही शुरू से ही स्टार्टिंग ही वो उससे होती है।
मतलब फिर फिल्म के इस डायरेक्शन ऐसा है कि कहीं बोर करती है या फिर एक जैसे लेके चलती है?
पूरी पिक्चर ही एक और बार देख लो खड़े पे ऐसी।
कहीं नहीं,
अच्छा, रिपीट वैल्यू है दो बार देख सकते हो।
बहुत, दो बार।
आज रात में फिर आएंगे साढ़े दस वाला शो।
एक
आउट ऑफ फाइव कितने स्टार देंगे?
फाइव देंगे यार,
फाइव
फिल्म को फाइव। और Ajay Devgan की एक्टिंग?
Ajay Devgan को दस में से दस भी देंगे हम।
सैफ के नेगेटिव कैरेक्टर को कितने?
सैफ को भी
वो भी ठीक है, पर हाँ इन दोनों की Ajay Devgan की बहुत तगड़ी और पिक्चर बहुत तगड़ी लगी।
वो Kajol मैम की एक्टिंग मतलब ओवरऑल बढ़िया फिल्म है, super hit, Thank you sir.
ठीक ठाक है वो तो, बढ़िया, super hit जाएगी।
Sir कैसी लगी मूवी?
अच्छी मूवी।
क्या अच्छा था फिल्म में?
हाँ,
Ajay Devgan का काम कैसा था?
Acting is good, no doubt.
Action वगैरह था?
हाँ, action is good, no doubt.
Direction wise कैसे?
Direction is also good.
सब कुछ बढ़िया।
आउट
ऑफ फाइव कितने स्टार देंगे?
Four point eight.
Ma'am कैसी लगी मूवी?
अच्छी थी।
Ajay Devgan का काम कैसा था?
बहुत अच्छा।
एक्शन था?
अच्छा लगा? नहीं, तो नहीं पता।
नहीं बात।
मस्त एकदम, बहुत शानदार थी।
क्या अच्छा था?
Ajay Devgan का रोल बहुत अच्छा लगा, इसमें कुछ डिफरेंट देखने को मिला है और हिस्ट्री से रिलेटेड मूवी है, तो इसमें फाइव पॉइंट फाइव रिव्यू देता हूँ इसमें।
सर कैसी लगी मूवी?
बहुत अच्छी, बहुत खतरनाक मूवी।
क्या अच्छा था फिल्म में?
नहीं, बहुत अच्छा लगा, अच्छी मूवी है, बहुत बढ़िया है।
कैरेक्टर बहुत
Ajay Devgan की एक्टिंग कैसी क्या थी?
बहुत शानदार एक्टिंग।
इधर आ जाओ ना। एक्शन वगैरह था?
हाँ हाँ, बहुत
ठीक। कैसे लगे सर मूवी?
बहुत शानदार एक्शन।
सर कैसे लगे?
मेरे दोस्त शानदार।
कैसी लगी मूवी? कैसा था, क्या मतलब क्या अच्छा था फिल्म में?
सब
फिल्म में हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो बहुत शानदार है और बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रहेगी।
डायरेक्शन वाइज कैसी क्या थी?
ओम राउत की दूसरी फिल्म है और डायरेक्शन इंटरनेशनल लेवल का है।
इंटरनेशनल लेवल का। अच्छा, फिल्म के वी एफ एक्स वगैरह कैसे क्या थे?
इफेक्ट्स ये समझ लो आपकी बाहुबली के मुकाबले के हैं।
क्या बात है।
और इस फिल्म की यू एस पी जो है वो है इसका क्लाइमैक्स।
क्लाइमैक्स। Ajay Devgan की एक्टिंग को आउट ऑफ फाइव कितने स्टार देंगे आप?
Ajay Devgan को फाइव में से फोर दूंगा और आ, सैफ को मैं फाइव में से फाइव दूंगा।
हाँ, सैफ का काम आपको अजय से बेटर लगा?
और दोनों ने अपनी अपनी जगह पर अच्छा काम किया, लेकिन जो एक एक खलनायक था, विलेन था, उसको सैफ खान ने बहुत ज़बरदस्त निभाया है।
हाँ, अच्छा, फिल्म में Kajol मैम का काम था, कैसा क्या लगा?
Kajol का काम छोटा है पर बेहतरीन है।
अच्छा, फिल्म का स्क्रीन प्ले कैसा है? फिल्म शुरू से एंड तक एक जैसी चलती है या फिर कहीं अपना फ्लो छोड़ देती है?
नहीं नहीं, फ्लो कहीं नहीं छोड़ती है फिल्म। फिल्म बहुत टाइट है, आप हिल भी नहीं सकते हो कुर्सी पे से, और एक बहुत बड़ी कहानी को उसने बहुत अच्छे ढंग से समेटा है।
मतलब फिल्म हिट बोल सकते हैं?
अरे सुपर हिट है, हिट क्या, अभी मुझे लगता है कि संडे तक फैसला हो जाएगा।
सुपर हिट। आपको कैसी लगी
फिल्म? एक्सीलेंट है, वी एफ एक्स कमाल का है, बहुत बढ़िया काम किया है।
क्या क्या अच्छा था फिल्म में?
एज ए एडिटिंग में अगर देखूं, एज ए एडिटर, तो फिल्म बहुत बारीकी से कटिंग करी है।
हाँ,
यानी दृश्यों को कहाँ दिखाना है और कहाँ उसको जोड़ना है, ये दर्शकों के मन में एक छाप छोड़ जाता है पूरी तरह से।
पूरी तरह से, मतलब सही बनी है फिल्म।
एक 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 फ्रेम, एक एक एक्टिंग, डायलॉग कहाँ जाना चाहिए, उसकी टेकिंग टेकिंग कहाँ होनी चाहिए, ये प्रॉपर ओम राउत ने बहुत अच्छे तरीके से करा है।
एक्टिंग वाइज बताओ आप। मतलब दो साल की मेहनत जो लगाई थी दोनों ने मिल चार, अच्छा वो दो साल तो स्क्रिप्टिंग हो।
चार साल की मेहनत है, दो हज़ार सोलह से जो स्क्रीन प्ले चला है उनका और यहाँ तक लेके आए हैं, वो बहुत बखूबी किया है।
अच्छा, फिल्म के स्टार कास्ट के बारे में बताओ, किसका काम बेटर लगा आपको?
कास्टिंग बिल्कुल एक्सीलेंट है, जो चाहिए उस हिसाब से प्रॉपर की गई है। कहीं ऐसा ऐसा नहीं लगता है कास्ट कि इन्होंने या शायद ये किरदार गलत है इस पोजीशन के लिए।
परफेक्ट थी कास्ट। अच्छा, तानाजी मालसुरे के कैरेक्टर में Ajay Devgan परफेक्ट लगे या मिस पे?
परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट लगे।
मतलब उनसे बेटर कोई और नहीं परफॉर्म कर सकता था।
नहीं, और और कोई नहीं कर सकता था।
वो डायरेक्ट वो डायलॉग वगैरह कैसे हैं, दमदार छाप छोड़ने वाले,
डायलॉग बिल्कुल दमदार है बहुत। मेरे ख्याल से शायद तीन चार साल बाद ऐसी कोई डायलॉग बेस्ड फिल्म आई है जिसमें डायलॉग का बहुत इम्पोर्टेंस है, तो ये डायलॉग याद रखे जाएंगे, बिल्कुल आएगी।
मतलब ऑडियंस को पसंद आएगी पूरी तरह। कैसे लगे आपको?
मेरे को तो फिल्म अच्छी लगी। जैसे छत्रपति शिवाजी महाराज पे लोगों को बहुत कम पता है, तो thanks to Om Raut की उनने उन्होंने ऐसी फिल्म बनाई और फिल्म बढ़िया थी।
आइए ना।